श्री सतीश किरंगेरे ख्रमता को समझते हुए श्री सतीश ने अपने गाउ में ही चाकी पालन केंद्र शुरू करने का फैसला किया। CSRTI मैसूर में तीन महीने के प्रसिक्षन के बाद उन्होंने चाकी पालन केंद्र चलानी के लिए पंजी करण प्राप्त किया। उनका मत है कि चाकी गतिविधियों के लिए कौशल, अनुभाव और निपुनता की आवश्यक्ता होती है। केंद्र प्रक्रियाओं का सावधानी पुर्वक पालन करते हुए बाइवोल्टाइन डबल हाइब्रिड के स्वस्त कीट बीजों का चाकी पालन करता है। चाकी के लिए प्रात्मिक अवश्यक्ता है, शेहतूत के रसीले और पौश्टिक पत्ते के लिए विशेश चाकी बागान का रख रखाओ। चाकी कीट के सर्वोत्तम विकास के लिए पहले और दूसरे इंस्टार के दौरान तापमान क्रमशा 28 और 27 डिग्री सेल्सियस और सापेकशिक आर्दरता क्रमशा 90 प्रतिशत और 85 प्रतिशत बनाये रखना अत्यंत महत्वपूर्ण है। श्री सतीश ने प्रसनता व्यक्त की कि उनके प्रयास रंग लाए हैं और किसान इस केंदर द्वारा आपूर्थी किये गए स्वस्त चाकी कीटों से प्रती 100 DFL 90-100 किलोग्राम कोसों की फसल ले रहे हैं। जब दिन में तापमान कम हो, दूसरे मॉल्ट में कीटों को काटन बक्सों में वित्रित किया जाता है। चाकी कीट पालन केंदर में 50-100 व्यक्ती कारे रध हैं। श्री सतीश ने उन्हें विभिन तकनीकों और प्रथाओं में प्रशिक्षित किया है। लंबे समय से चाकी गतिविध्यों में लगे होने के कारण वे किसानों का मार्ग दर्शन करने में सक्षम हैं, जिससे वे सफल फसल ले सकें। श्री सतीश अपने साथियों को अपना ही चाकी कीट पालन की इंद्र स्थापित करने में मार्ग दर्शन और सहायता करना अपना कर्तवे समझते हैं ऐसा करके उनका लक्षे रेशमुत्पादन उद्योग में सुधार लाना है जिससे देश रेशमुत्पादन में आत्मनिर्भर हो सके